नमस्कार, आप देख रहे हैं लाख टके की बात की एक खास पेशकश। जो लोग क्रिप्टो करेंसी में पैसा लगाते हैं, जिनकी गाड़ी कमाई क्रिप्टो मार्केट में लगी है, आज का हमारा ये शो उन लोगों को जरूर देखना चाहिए, क्योंकि आज हम आपको क्रिप्टो मार्केट की ABCD समझाने वाले हैं। उन सवालों के जवाब बहुत ही सरल शब्दों में आपके सामने रखे जाएंगे, जिससे आप जान पाएंगे कि भारत में क्रिप्टो करेंसी का भविष्य क्या है। आपके जहन में जो तमाम तरीके के सवाल चल रहे हैं, उन तमाम सवालों के जवाब हम आपको देंगे। सवाल आपके जहन में क्या हो सकते हैं? सवाल नंबर एक, क्या भारत में अब पूरी तरीके से क्रिप्टो करेंसी पर बैन लग जाएगा? सवाल नंबर दो हो सकता है, बैन लग गया तो क्या निवेशकों का जो पूरा पैसा है वो डूब जाएगा या कोई एग्जिट विंडो होगी? सवाल नंबर तीन, क्रिप्टो मार्केट को कौन दरअसल में रेगुलेट करेगा? सवाल नंबर चार ये कि सरकार या आरबीआई की जारी होने वाली करेंसी कैसी होगी, क्या वो क्रिप्टो करेंसी के तौर पर ही सामने आएगी या उसमें कुछ फर्क होगा? और सवाल नंबर पांच, किन मुद्दों पर सरकार को अभी सफाई देने की जरूरत है, क्या कुछ सरकार को भी साफ करने की जरूरत है? इस तरीके के कुछ सवाल आपके जहन में होंगे और इन तमाम सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ बहुत ही खास मेहमान न्यूज नेशन नेटवर्क के एडिटर इन चीफ और देश के वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार मनोज गैरोला जी हैं, जिनसे इन तमाम सवालों के जवाब आपको आपके लिए समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट देखिए। भारत में क्रिप्टो करेंसी का भविष्य क्या होगा? क्या भारत में क्रिप्टो करेंसी पर बैन लग जाएगा? बैन लग गया तो उन 10 करोड़ निवेशकों का क्या होगा जिनकी गाढ़ी कमाई क्रिप्टो मार्केट में लगी है? दावा किया जाता है कि क्रिप्टो मार्केट में भारतीयों का निवेश करीब 6 लाख करोड़ रुपए का है। तो क्या बैन लगने के बाद रातों रात ये पैसा शून्य हो जाएगा?
भारत की अगर हम बात करें तो 10 करोड़ लोग इसको इस समय इस्तेमाल कर रहे हैं, इसमें निवेश किया हुआ है या उन्होंने किसी ना किसी तरीके से इससे जुड़ गए हैं। इसको रेगुलेट करने वाला कोई नहीं है, इसको कंट्रोल करने वाला कोई नहीं है। रातों रात आप अमीर बन सकते हैं और रातों रात आप बिल्कुल कुछ नहीं, आपकी गाड़ी कमाई इसमें एकदम गायब हो सकती है।
इस चिंता की वजह है क्रिप्टो करेंसी को लेकर सरकार का रुख, क्योंकि भारत में क्रिप्टो मार्केट जिस रफ्तार से आगे बढ़ रहा है उसे देखते हुए अब सरकार क्रिप्टो करेंसी को रेगुलेट करने की तैयारी कर चुकी है। इसके लिए इसी शीतकालीन सत्र में क्रिप्टो करेंसी एवं आधिकारिक डिजिटल मुद्रा विनियमन विधेयक 2021 लाने वाली है। सूत्रों के मुताबिक इस बिल में सरकार आरबीआई के तहत एक आधिकारिक करेंसी जारी करने के लिए भी फ्रेमवर्क तैयार करना चाहती है। इस बिल के तहत ये प्रावधान लाया जाएगा जिससे सारी प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी बैन हो जाएंगी। हालांकि इसकी टेक्नोलॉजी और इस्तेमाल को प्रमोट करने के लिए कुछ अपवाद रखे जाएंगे।
कुछ क्रिप्टो करेंसी लॉन्च करने के प्लान्स में है और हो सकता है कुछ बॉडी को या कोई बैंक को वो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी असाइन करके cryptocurrency को ऑफिशियली इंडिया में लॉन्च करे because most of the companies जो है ये फॉरेन कंपनीज है और जो भी इंडियन इन्वेस्टर्स है इसमें जो पैसा डालते हैं वो देश के बाहर जा रहा है।
सोचिए, जितने हमारे देश में क्रिप्टो के निवेशक हैं उतनी तो कई देशों की आबादी नहीं। जितनी रकम भारतीयों की क्रिप्टो मार्केट में लगी है उतना देश के किसी सूबे का सालाना बजट नहीं। पैंसठ फीसदी निवेशक ऐसे हैं जिन्होंने अपना पहला निवेश क्रिप्टो मार्केट में किया है, तो ऐसे में उनका क्या होगा?
कोई इस पे अभी रेगुलेशन नहीं है तो ये एक तरीके से इलीगल टेंडर ही कहलाता है और ऐसे में बहुत से इन्वेस्टर निवेश करके यहाँ पर फंस जाते हैं।
क्योंकि अगर सरकार ने cryptocurrency पर पूरी तरीके से बैन लगा दिया तो क्रिप्टो में निवेश करने वालों के लिए नई परेशानी ये होगी कि बैंक और आपके क्रिप्टो एक्सचेंज के बीच लेन देन बंद हो जाएगी। आप कोई क्रिप्टो खरीदने के लिए रुपए को डॉलर या दूसरी करेंसी में कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे। इसके साथ ही आप डॉलर या दूसरी करेंसी में खरीदे गए क्रिप्टो को बेचकर रुपए में ट्रांजैक्शन भी नहीं कर पाएंगे।
यहाँ पर जो निवेशक है उसको कोई भी प्रकार का प्रोटेक्शन प्राप्त नहीं है। कल चल के अगर कोई cryptocurrency एक्सचेंज खत्म हो जाए या cryptocurrency कोलैप्स हो जाए या हैक हो जाए तो कोई भी प्रकार का प्रोटेक्शन किसी को इसमें मिलता नहीं है।
खबर यह भी है कि सरकार अपनी डिजिटल करेंसी लाने की तैयारी कर रही है, लेकिन ये डिजिटल करेंसी क्या cryptocurrency होगी या फिर इससे कुछ अलग, ये भी अभी साफ नहीं। लेकिन ये जरूर जान लीजिए कि cryptocurrency को लेकर दुनिया के कई देशों की राय बटी हुई है। भारत और चीन इसका विरोध करते हैं, लेकिन अमेरिका समेत कई देश इसके हिसाब से स्कीम बना रहे हैं। सेंट्रल अमेरिका के अल सल्वाडोर ने बिटकॉइन को लीगल टेंडर तक बना दिया है, जबकि कई दक्षिण अमेरिकी और अफ्रीकी देश भी बिटकॉइन को लीगल स्टेटस देने पर विचार कर रहे हैं। दक्षिण कोरिया जैसे बड़े देश भी cryptocurrency और एक्सचेंज को रेगुलेट करने के लिए कानून लाने पर विचार कर रहे हैं। मतलब cryptocurrency की दुनिया काफी बड़ी हो चुकी है। ऐसे में 130 करोड़ वाली आबादी के मुल्क भारत में क्रिप्टो मार्केट का भविष्य क्या होगा, ये सरकार के आने वाले बिल के बाद ही तय हो सकेगा। Team news nation. जी हां, तो जैसे ही कल खबर आई कि सरकार इसी सत्र में क्रिप्टो को लेकर एक विधेयक लाने वाली है, हर किसी के जहन में यही सवाल जो आज हमारी इस खास पेशकश में पहला सवाल है। सवाल पहला ये कि क्या भारत में पूरी तरीके से cryptocurrency पर, हर तरीके की cryptocurrency पर बैन लग जाएगा? मनोज सर, क्या यही होने वाला है?
जी हाँ, देखिए अभी तक जो इन्फॉर्मेशन सामने आई है वो इन्फॉर्मेशन देखकर तो हमें ये लगता है कि जो भी प्राइवेट, मतलब इन्फॉर्मेशन जो स्टेटमेंट है वो ये है कि जो भी प्राइवेट क्रिप्टो करेंसीज हैं उन पे सरकार बैन लगाएगी। अगर हम ओनरशिप देखें कि किस cryptocurrency की ओनरशिप क्या है, तो अगर ये हम क्राइटेरिया रखें तो इस क्राइटेरिया के बेसिस पे जो भी cryptocurrency आज एग्जिस्ट करती हैं, चाहे वो बिटकॉइन हो या चाहे कोई और हो, वो उनमें से सरकारी cryptocurrency से कोई भी नहीं है। तो इसलिए ये तो इसलिए सारी की सारी cryptocurrency पे बैन लगेगा। लेकिन तो भी जिस समय बिल पार्लियामेंट में पेश होगा उसी से हमें मालूम चलेगा कि उन्होंने प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी को किस तरीके से डिफाइन करा गया है, क्योंकि ये कोई यूनिवर्सल टर्म है नहीं, ये कोई फाइनेंस का टर्म है नहीं कि जिसकी कोई प्रॉपर डेफिनेशन हो।
बिल्कुल। आ, मैं प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी को लेकर भी आपसे समझूंगा आगे सर, लेकिन लोगों के जहन में जो दूसरा बड़ा सवाल है वो ये कि अगर क्रिप्टो करेंसी पर बैन लग गया, पूरी तरीके से प्रतिबंधित हो गई, तो वो जो निवेशक हैं जिनका दावा किया जा रहा है कि वो इस देश में तकरीबन 10 करोड़ हैं, क्या उन तमाम निवेशकों का पूरा का पूरा पैसा डूब जाने वाला है?
देखिए हमारे देखिए हमारे देश में में जो अथॉरिटीज़ हैं उनके हाथ में पावर क्या है। अगर आरबीआई के अगर आरबीआई इसको रेगुलेट करती है तो आरबीआई हद से हद ये कर सकती है कि जो हिंदुस्तानी बैंक हैं, हिंदुस्तानी बैंकों के थ्रू इसका ट्रांजैक्शन नहीं होगा। मतलब कि जो क्रिप्टो एक्सचेंज है जिससे आप वो करेंसी खरीद सकते हैं या बेच सकते हैं, वो हिंदुस्तानी बैंकों के थ्रू आप नहीं कर नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर कोई हिंदुस्तान के बाहर के किसी बैंक से, और अगर उसका एक्सचेंज भी बाहर है या उसका एक्सचेंज हमारे देश के रेगुलेशन के रेगुलेशन में तो आज की डेट में कोई भी नहीं है, लेकिन वो अगर यहाँ का भी है और बाहर से वो ख़रीदना चाहे जहाँ की ये अलाउ करते हैं, तो उस केस में वो काम हो सकता है। वो अपनी करेंसी को बिटकॉइन या किसी और चीज़ को बेच सकते हैं, खरीद सकते हैं, लेकिन हिंदुस्तान के अंदर रह के हिंदुस्तान के बैंकों के ज़रिए से ना इसको खरीद पाएंगे ना इसको बेच पाएंगे।
सर इसी से जुड़ा एक सप्लीमेंट्री है, वो ये कि अगर पूरी तरीके से बैन लगता है तो क्या इस तरीके की कोई संभावना कि एक एग्जिट विंडो का वक्त दे दिया जाए कि हम बैन लगा रहे हैं, एक महीने का वक्त है, आप जो भी पैसा है अपना निकाल लीजिए, क्या ऐसा कुछ हो सकता है?
नहीं, मेरे को लगता नहीं है, क्योंकि आज की डेट में भी तो एक एग्जिट विंडो है। सबको मालूम है कि क्या होने वाला है, सबको मालूम है कि इसमें इसमें कोई सर्टेनिटी नहीं है, एक जो अनिश्चितता की जो स्थिति है वो इसके साथ बनी हुई है। तो इसलिए जिसको भी एग्जिट करना है तो ये मेरे ख्याल से ठीक टाइम है। जिस भी जब भी आप किसी असेट में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको पहले पता होता है कि इसके रिस्क क्या-क्या हैं। अगर फॉर एग्जांपल अगर आप शेयर खरीदते हैं तो, तो सेबी का ये रेगुलेशन है कि वो कंपनी को अपने जो प्रोस्पेक्टस है उसमें बताना पड़ता है कि इसमें क्या-क्या खतरे हैं, इसके फ़ायदे क्या हैं और इसके नुकसान क्या हैं।
जी। बिल्कुल।
लेकिन क्रिप्टो के साथ ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है, क्योंकि ये ये रेगुलेट तो होती नहीं है। तो
बिल्कुल सर, तीसरा सवाल इसी से जुड़ा है, वो ये कि क्रिप्टो मार्केट को अब हमारे देश में अगर कोई रेगुलेटरी बॉडी बनती है तो उसको रेगुलेट कौन करेगा? आरबीआई रेगुलेट करेगी, सेबी रेगुलेट करेगी, या कोई सेबी जैसी कोई और संस्था डेवलप की जाएगी?
देखिए, अभी तक जो भी इंफॉर्मेशन आई है उसमें हमें नहीं पता कि क्रिप्टो को किस फॉर्म में रेगुलेट करेंगे या फिर क्रिप्टो को हम लोग किस असेट क्लास में रखेंगे। अगर क्रिप्टो को अगर, अगर क्रिप्टो एक करेंसी है, जो मेरे को समझ आता है कि करेंसी होती क्या चीज़ है, करेंसी बेसिकली एक लीगल टेंडर होता है जो कि सरकार इशू करती है।
जी।
सरकार जब किसी करेंसी को, जैसे रुपया है हमारा, रुपए को सरकार ने इशू किया है या फिर अमेरिकन डॉलर है उसको अमेरिकन गवर्नमेंट ने इशू किया, तो उसकी क्या वैल्यू होगी वो सरकार तय करती है, उसके कई सारे पैरामीटर्स होते हैं। अगर सरकार कोई क्रिप्टो करेंसी लेके आती है तो वो बेसिकली डिजिटल करेंसी होगी जो कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है।
बिल्कुल सर, चौथा सवाल एक ये भी है कि देखिए सरकार या आरबीआई की तरफ से भी कहा जा रहा है कि हम भी अपनी एक डिजिटल करेंसी या क्रिप्टो करेंसी कहिए उसको लॉन्च करने वाले हैं। आ, क्या वो करेंसी इस क्रिप्टो करेंसी से अलग होगी? क्या कुछ अंतर आपको नजर आता है?
देखिए, दोनों में बहुत अंतर है। आज जितनी भी क्रिप्टो करेंसीज मार्केट में हैं उनको हम करेंसी तो बोल ही नहीं सकते क्योंकि वो किसी भी देश में लीगल टेंडर नहीं है। जब हमारे देश में, में अगर आरबीआई कोई क्रिप्टो करेंसी लेकर आता है तो वो बेसिकली डिजिटल रूपी की तरह होगी, जिसके पीछे की ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी होगी जो कि क्रिप्टो टेक्नोलॉजी है, जिससे हमें ये आसानी से पता चल सकता है कि उसकी ट्रेडिंग कितने बज के, उसका में ट्रांजैक्शन कितने बजे और कहाँ से कहाँ तक हुआ। वो जो वो जो करेंसी होगी, अगर डिजिटल वॉलेट होता है तो उस केस में जिस ज, में जो उसका ओनर होगा, तो क्योंकि उसका उसका केवाईसी हुआ होगा तो हमें पता रहेगा कि वो करेंसी का मालिक कौन है, किसके हाथ में वो पैसा है आज की डेट में।
ठीक है सर, एक और सवाल जो लोगों के जहन में है वो ये कि क्या आपको लगता है कि अभी कुछ मुद्दे ऐसे हैं जो अनसुलझे हैं जिस पर सरकार को अपनी तरफ से सफाई देनी चाहिए? आज सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर कैबिनेट को ब्रीफ कर रहे थे, उनसे पूछा गया इस मुद्दे पर, उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया इस मुद्दे पर। क्या आपको लगता है कि अभी कुछ सफाई आना बाकी है या ड्राफ्ट का, बिल के ड्राफ्ट का मसौदे का इंतजार करना होगा?
देखिए, हमें पार्लियामेंट में जो बिल पेश होगा हमें उसका इंतज़ार करना पड़ेगा, उससे हमें एग्जैक्टली पता चलेगा कि सरकार चाहती क्या है। लेकिन एक चीज़ तो बिल्कुल साफ है, गवर्नमेंट की जो अथॉरिटीज़ हैं, जो ऑफिशियल्स हैं, आज की डेट में उनके सामने सबसे बड़ी समस्या ये है कि इतने करोड़ों लोगों का उस पर पैसा लगा है और वो पूरे के पूरे चांसेस हैं कि वो उनका पैसा सारा का सारा डूबेगा। दूसरी चीज़ ये है कि क्रिप्टो करेंसी का इस्तेमाल आज की डेट में पैसे को बाहर भेजने के लिए भी, भी हो रहा है। जो भी गैरकानूनी काम कर रहे हैं, करने हैं, उसमें जो मनी लॉन्ड्रिंग वाला पार्ट होता है, जैसे कोई, जैसे किसी की किडनैपिंग करी, किसी के साथ कोई गैरकानूनी काम किया, उसका जो ट्रांजैक्शन है, टेररिस्ट एक्टिविटीज़ का जो ट्रांजैक्शन है, वो क्रिप्टो करेंसीज के थ्रू हो सकता है। ये भी एक बहुत बड़ा सिरदर्द है, इसको सरकार रोकना चाहती है।
जी।
और तो इस तरह की चीज़ें हैं, तो इसको रोकने के लिए सरकार को इसको बैन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये बैन हो गया तो बाहर का पैसा हिंदुस्तान में नहीं आएगा और हिंदुस्तान से पैसा बाहर इसके जरिए नहीं जाएगा। तीसरा एक इशू टैक्सेशन का भी है, लेकिन टैक्सेशन का इशू, लेकिन अगर सारी की सारी चीज़ें एक लीगल फ्रेमवर्क में आ जाती हैं, सरकार की अपनी करेंसी आ जाती है, तो मेरे ख्याल से टैक्सेशन का इशू भी ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएगा।
बिल्कुल। आ, सर आपने बेहद अहम बात कही। ये भी सवाल लगातार चर्चा में था कि ये भी मुमकिन है कि सरकार रेगुलेट करे और साथ में क्रिप्टो पर टैक्स भी लगा दे, वो 20 प्रतिशत हो सकता है, वो 30 प्रतिशत हो सकता है, टैक्स इंपोज कर दिया जाए।
लेकिन हाँ, लेकिन अनुराग, मेरे को अभी भी डाउट है कि वो जो करेंसीज हैं जिनको जो आज की डेट में एग्जिस्ट कर रहे हैं, जिनका कि जिसके ऊपर की ओनरशिप किसी की भी नहीं है, जो कि किसी भी कंट्री में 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 जिसको लीगल सैंक्टिटी आज की डेट तक नहीं मिली, उसको हमारी सरकार रेगुलेट कैसे करेगी? वो उसको कोई तरीका ही नहीं है नहीं है रेगुलेट करने का। अगर कोई एक करेंसी ऐसी है, करेंसी या उसको जो भी एसेट क्लास बोलें, जो कि पूरे के पूरे संसार में जिसकी ट्रेडिंग हो रही है, लेकिन ओनरशिप किसी की नहीं है, तो अगर हम हिंदुस्तान की सरकार कुछ रेगुलेट करे तो उस रेगुलेट का, का कोई कोई वो ही नहीं है, मीनिंग ही नहीं है, क्योंकि हमारे देश में हमने रेगुलेशन बना दिया, अमेरिका में उसमें में, में कोई रेगुलेशन नहीं है, पाकिस्तान में रेगुलेशन नहीं है, तो उसका कोई मतलब ही नहीं रह गया।
जी। बिल्कुल। सर, आपने शुरुआत में प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी की डेफिनेशन को लेकर सवाल खड़ा किया था। आ, कुछ एक्सपर्ट्स हैं जो कह रहे हैं कि देखिए जो क्रिप्टो करेंसी है उसमें दो तरीके की क्रिप्टोकरेंसी है। एक ऐसी क्रिप्टो जिसमें पार्शियलिटी ना के बराबर है, सारी जानकारियां छिपाई जाती हैं, उसको प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी कहा जाता है। भारत सरकार संभवतः उस पर पूरी तरीके से बैन लगाने वाली है और वो लगभग 10-15 के आसपास ऐसी प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी है, बाकी क्रिप्टो को कोई दिक्कत नहीं होने वाली है।
ना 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 ना, ऐसा नहीं है, कुछ नहीं है, सरकार ने ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं बोला है, ठीक है। तो अब क्रिप्टोकरेंसी मेरे ख्याल से तो क्रिप्टोकरेंसी की ओनरशिप किसकी है उसके बेस में पता चलेगा कि कौन सी प्राइवेट है और कौन सी प्राइवेट नहीं है। आप एक छोटी सी चीज़ समझिए, लेट us assume कि बिटकॉइन है, बिटकॉइन में हमें पता चल जाता है कि उसमें ट्रांजैक्शन कब हुआ, ट्रेसेबिलिटी उसकी है। लेकिन अगर हिंदुस्तान की सरकार उसके ऊपर कुछ रेगुलेशन बनाती है, बाहर संसार के किसी कंट्री में उसके ऊपर रेगुलेशन नहीं है, चाइना में नहीं है, कहीं नहीं है, तो उस रेगुलेशन का मतलब क्या है?
जी।
उस रेगुलेशन का तो कुछ कुछ मतलब ही नहीं हो, होगा ना। तो इसके लिए मेरे ख्याल से तो हमें बिल का इंतजार करना पड़ेगा, क्रिप्टोकरेंसी को किस तरीके से बिल में डिफाइन किया गया है प्राइवेट क्रिप्टोकरेंसी को, वो हमें देखना पड़ेगा।
जी
जहां तक मेरे को लगता है,
जी सर, एक और आखिर में सवाल बस केवल, जो इसके पक्ष के लोग हैं वो ये मानकर चल रहे हैं कि देखिए 10 करोड़ तो इन्वेस्टर हैं, 6 लाख करोड़ रुपए की रकम जो है वो निवेश कर रखी है, कैसे किसी सरकार के लिए पॉलिटिकली भी मुमकिन होगा चुनाव से पहले, खासकर यूपी जैसे बड़े राज्य में, कि वो पूरी तरीके से बैन कर दें?
नहीं नहीं देखिए ऐसा है कि 10 लाख 10 करोड़ इन्वेस्टर का फिगर है, सुपर नहीं, नहीं, दस करोड़ का फिगर कहाँ से आया किसी को नहीं मालूम, कोई एजेंसी तो है नहीं जिसने कलेक्ट किया है।
और सुप्रीम कोर्ट से राहत भी मिल चुकी है। जी।
6 लाख करोड़ का फिगर कहाँ से आया किसी को नहीं मालूम। मेरे ख्याल से रियल डेटा इसका 1/10 भी नहीं होगा, ठीक है। पहली चीज़ तो, तो, तो ये है। दूसरी चीज़, जिन्होंने इन्वेस्ट किया है, जनरली क्या होता है कि जब आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, किसी एसेट क्लास में इन्वेस्ट करते हैं, तो आपको पता होता है कि उसमें रिस्क क्या है। तो हम ये एज्यूम करें कि जिन्होंने इस पे इन्वेस्ट करा है, अपना रिस्क लेके इन्वेस्ट किया है। भारत सरकार पिछले 5 साल से कह रही है कि इसको इन्वेस्ट मत करो, मत करो, मत करो।
जी
आरबीआई ने 2 साल पहले एक रेगुलेशन वो था किया था कि सरकारी बैंक के जो हिंदुस्तान के बैंक हैं ना, इसके थ्रू इसका ट्रांजैक्शन नहीं होगा।
जी सर जी।
लेकिन क्योंकि ऐसा कोई कानून नहीं था, इसलिए उस रेगुलेशन को सुप्रीम कोर्ट ने हटाया।
ठीक है
ये नहीं हटाया कि ये चीज़ अच्छी है या गंदी है।
ठीक है, तो बेहद अहम बात इस पूरी चर्चा के दरमियान वो ये कि क्रिप्टो बहुत ही रहस्यमयी चीज है, बचकर रहा जाए वो ज्यादा बेहतर है। निवेश कर चुके हैं तो इंतजार कीजिए सरकार के मसौदे का, ड्राफ्ट का, जो बहुत जल्द सबके सामने होगा। बहुत बहुत शुक्रिया मनोज सर जुड़ने के लिए हमारे साथ और क्रिप्टो करेंसी का ABCD सरल शब्दों में दर्शकों को समझाने के लिए। लाख टके की बात में एक छोटा सा ब्रेक, तुरंत हाजिर होते हैं।